गाइज़ अगर आपके पैसे paytm wallet में हैं और आप उनको निकालना चाहते हो तो आप उनको दो तीन तरीके से निकाल सकते हो। आज मैं उसमें से ही एक तरीका आपको बताने जा रही हूँ, बहुत ही आसान तरीका है। तो उसको यूज़ करके जो है आप अपने paytm wallet में जो पैसे पड़े हैं उसको आसानी से निकाल सकते हो। तो सबसे पहले जो है हमने यहाँ पे पेटीएम जो है उसको ओपन कर लिया है। अब ओपन करने के बाद मैं आपको मेरा जो बैलेंस है paytm wallet में वो दिखाती हूँ सबसे पहले। तो बैलेंस एंड हिस्ट्री का जो ऑप्शन है उस पर क्लिक करते हैं। उस पर क्लिक करने के बाद आप यहाँ पे देख सकते हो कि पेटीएम बैलेंस जो है मेरा सेवेंटी फाइव रुपीज़ है। आप ऊपर देख सकते हो पेटीएम बैलेंस वहाँ पे दिखा रहा है, paytm wallet का जो है मेरा सेवेंटी फाइव है। तो अभी जो है हम इसको निकालना चाहते हैं, हमारे जो bank account है उसमें इसको ट्रांसफ़र करना चाहते हैं, तो उसको कैसे करना है, तो ऊपर जो सर्च का ऑप्शन है उस पर हमें सबसे पहले क्लिक करना है। उस पर क्लिक करने के बाद जो है आपको यहाँ पे सर्च करना है गोल्ड, और गोल्ड सर्च करने के बाद आपको यहाँ पे पेटीएम गोल्ड का ऑप्शन दिख जाएगा। तो पेटीएम गोल्ड का जो ऑप्शन है उस पर आपको क्लिक करना है। पेटीएम गोल्ड के ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद आपको फिर यहाँ पे इस तरह का एक स्क्रीन आ जाता है। तो यहाँ पे जो बाय का ऑप्शन है वहाँ पे आपको क्लिक करना है और फिर आपको यहाँ पे जो अमाउंट का ऑप्शन दिया है नीचे, वहाँ पे आप जितने का यहाँ पे गोल्ड खरीदना चाहते हो वहाँ वो अमाउंट यहाँ पे फिलअप कर देना है। तो मैंने यहाँ पे सेवेंटी कर लिया है। उसके बाद जो है यहाँ पे हमें ये इस तरह का स्क्रीन आ जाता है। यहाँ पे आपको नेम और पिन कोड जो है वो डालना है और प्रोसीड का जो ऑप्शन है उस पर क्लिक कर देना है। उस पर क्लिक करने के बाद पे थ्रू आ जाता है। तो यहाँ पे पेटीएम बैलेंस मैंने क्लिक कर लिया है और पे जो है यहाँ पे पैसे पे क्लिक कर दिया, जो पे का ऑप्शन है उस पर क्लिक कर दिया। उस पर क्लिक करने के बाद जो है आपको फिर जो अपना पहला स्क्रीन है उस पर आ जाना है, होम स्क्रीन पे आ जाना है और फिर दोबारा सर्च कर लेना है गोल्ड। गोल्ड सर्च करने के बाद यहाँ पे पेटीएम गोल्ड का जो ऑप्शन है उस पर क्लिक कर देना है। पेटीएम गोल्ड के ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद फिर से आपको इस तरह का यहाँ पे स्क्रीन आ जाता है। अब जो है आपको सेल के ऑप्शन पे क्लिक करना है और ऊपर आपको दिखेगा आपका लॉकर बैलेंस कितना है, sixty seven point twenty six मेरा यहाँ पे दिखा रहा है। तो वो जो है आपको यहाँ पे फिल कर देना है। सिक्सटी सेवन मैंने कर दिया और नीचे जो सेल ऑल लॉकर बैलेंस है उस पर क्लिक कर देना है ताकि जो पॉइंट का बैलेंस है वो भी वहाँ पे आ जाएगा। वो डायरेक्टली नहीं आता है, वहाँ पे पॉइंट नहीं आता है, तो आपको टिक मार्क जो उस पर क्लिक करना है और प्रोसीड कर देना है। उसके बाद ये जो है प्रोसीजर होने लगती है और फिर आपको यहाँ पे अकाउंट नंबर आपका, फिर जिस नंबर पे आपको सेंड करना है पैसा उसका अकाउंट नंबर कंफर्म कर देना है अकाउंट नंबर। उसके बाद नेम, अकाउंट होल्डर का नेम यहाँ पे आपको एंटर कर देना है और आईएफएससी कोड जो है वो आपको यहाँ पे एंटर कर देना है। आईएफएससी कोड डालने के बाद प्रोसीड कर देना है। फिर आपको आपके मोबाइल नंबर पे कोड आ जाएगा, तो वो जो है ओटीपी यहाँ पे आपको लिखना है, फिलअप कर देना है और कंफर्म का जो ऑप्शन है नीचे उस पर क्लिक कर देना है। उसको कंफर्म करने के बाद जो है ये प्रोसेस हो जाएगी यहाँ पे।
और फिर जो है आपको यहाँ पे मैं दिखाती हूँ फ्यू गोल्ड लॉकर जो है उस पर जाके, तो आप यहाँ पे देख पा रहे हो कि ट्रांजैक्शन हिस्ट्री जो है अभी यहाँ पे प्रोसेसिंग में दिखा रहा है। अभी ये प्रोसेसिंग होके मुझे ऊपर मैसेज आ गया है sixty seven point zero six credited to your bank account, ठीक है। तो वहाँ पे जो है हमारे जो पैसे हैं वो अभी bank account में ट्रांसफ़र हो चुके हैं। गाइज यहाँ पे थोड़े से चार्जेस लगते हैं, जैसे कि मैंने सेवेंटी रुपीज़ ट्रांसफ़र करने थे तो सेवेंटी टू रुपीज़ उन्होंने मेरे से लिए और मुझे यहाँ पे सिक्सटी सेवन रुपीज़ दी, मतलब यहाँ पे मेरा पाँच रुपये का लगभग घाटा हो गया। लेकिन दोस्तों जो है हमारे जो paytm wallet में पैसे होते हैं तो उसको हम अपने अकाउंट में ज़रूर ले सकते हैं, मैं आपको ये बता सकती हूँ यहाँ पे। और दूसरे भी उसके कुछ ऑप्शंस है, जैसे कि आप डायरेक्टली पे कर सकते हो किसी शॉप में, या फिर आपको कोई बिल भरना है तो उसको भर सकते हो आप डायरेक्टली paytm wallet का पैसा लेके, या फिर आप पूरा पैसा निकालना चाहते हो paytm wallet से, आपको चार्जेस ना लगे तो आप जो है पेटीएम को पूरा फुल केवाईसी करके भी पैसे निकाल सकते हो। अगर आपको उस पर वीडियो चाहिए तो आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा।